जय हिंद students, welcome to Gangs of Toppers. प्यारे बच्चों, आज हम लोग इस क्लास में area of trapezium and a polygon, ये हमारा टॉपिक है जो हमारा ICSE क्लास 8 मैथ्स का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। इससे बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस हैं बच्चों। तो आज इस क्लास में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। बच्चों, अगर किसी तरह का भी डाउट होता है, किसी तरह का भी अगर किसी तरह प्रॉब्लम होता है, किसी क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए। अब बाकी बच्चों सेशन को पूरा देखिए, तब आपको एक एक कॉन्सेप्ट समझ आएगा कि we are why we are using this this formula and all. Okay, तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं बच्चों। तो आज का जो पहला सेशन है that is like this. Now let me introduce myself. I am your maths teacher and I, I have taught more than 4K students. Okay, तो बच्चों चलिए शुरू करते हैं। तो बच्चों सेशन को स्टार्ट करने से पहले हम लोग कुछ कोट लेते हैं, ठीक है। आज का जो मोटिवेशनल कोट होगा बच्चों वो आपका सिंपल सा है, that is success की सबसे खास बात है। देखिए बच्चों, आपको सक्सेस मीन्स आप जैसे भी क्लास 8, क्लास 9 या क्लास 10 जो भी पढ़ रहे हैं बच्चों, तो इसमें क्या है कि आपका जो सक्सेस रेट किस पे डिपेंड करें कि आप कितना हार्डवर्क कर रहे हैं, आप कितना हार्डवर्क कर रहे हैं। तो वही बोलना चाह रहा है यहाँ पे कि सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वाले पर फिदा हो जाती है। तो बच्चों आप मेहनत करिएगा तो मीन्स सक्सेस आप पे फिदा हो जाएगी, ठीक है बच्चों। तो मैं चाहता हूँ कि बच्चों आप अपने अपने जो मेहनत एफर्ट डाल रहे हैं उसमें एफर्ट में 2 गुना 4 गुना उसमें और ज़्यादा बढ़ाए ताकि आपका जो रिजल्ट है वो काफ़ी अच्छा हो, ठीक है बच्चों। तो बाकी इसी नोट के साथ आज का जो पहला क्वेश्चन है बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए बच्चों सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछ ले रहा आपसे क्वेश्चन बोल रहा है कि that is a we have a perimeter of square, means we are going to talk about the square. देखिए स्क्वायर के बारे में बात करेंगे तो बच्चों स्क्वायर हमारा इस फॉर्म में होता है ना, तो स्क्वायर का क्या होता है, मान लेते हैं साइड्स, साइड स्क्वायर का साइड हम लोग एक्स मान लेते हैं, तो all the sides are equal in case of square. Square के बारे में बात करें बच्चों, all the sides of the square are equal. अब बच्चों ये आपको पता होगा कि what is the perimeter of square. अगर साइड्स हमारा एक्स है तो हमारा क्या होगा पेरीमीटर बच्चों, फोर एक्स हो जाएगा। वहीं क्वेश्चन में पूछ दे रहा है कि and what is the area of square बच्चों, तो अब आपको फॉर्मूला ही पता होगा कि area of square is equal to how much, that is x square हो जाएगा। कितना होगा बच्चों, एक्स स्क्वायर होगा। अब देखिए बच्चों आपको पता चल गया पेरीमीटर इतना है, आपको बोल रहा है एरिया इतना है। अब क्वेश्चन में ही बोल दे रहा है कि this numerically equal to, क्या बोल रहा है बच्चों, numerically equal to its area. तो यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि perimeter equal to area. Okay, अब देखिए बच्चों यहाँ पे बोल रहे हैं पेरीमीटर, पेरीमीटर कितना दिया, फोर एक्स दिया है ना, और यहाँ पे एरिया कितना दिया, एक्स स्क्वायर दिया। तो हम लोग सिंपल से क्या करें बच्चों, ये जो एक्स स्क्वायर होगा हम लोग उठा के इस फॉर्म में ला सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर होगा and that is equal to हम जीरो। तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग को यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ था पेरीमीटर हम लोग को निकालना था by consulting the value x. तो पेरीमीटर कितना निकला, फोर एक्स निकला। एरिया आपको मालूम एक्स स्क्वायर हो गया। अब question, in the question it is given that P is equal to A, P is equal to A means मतलब क्या हो रहा है, perimeter is equal to area. Perimeter आपका फोर एक्स दिया हुआ है, एरिया आपका एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, तो हम लोग सिंपल से क्या करेंगे बच्चों, फोर एक्स और यहाँ पे एक्स स्क्वायर को इस साइड ला करके सॉल्व करेंगे। अब देखिए अब सब यहाँ तक आपको बस यहाँ तक ही जानना था, बाकी आप अपना आराम से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पे एक्स दिख रहा है हमारा, यहाँ पे एक्स दिख रहा है, तो एक्स हम लोग कॉमन ले लेंगे। ओके, यहाँ पे four minus x equal to zero. तो यहाँ पे क्या होगा, एक्स को दो वैल्यू निकलने वाला है बच्चों। यहाँ पे कितना क्वेश्चन निकलेगा, एक्स इक्वल टू या तो जीरो हो सकता है या बोल सकते हैं आप four minus x equal to zero हो सकता है। मीन्स यहाँ from this equation the value of x is going to two, दो वैल्यू होगा। पहला है कि एक्स इक्वल टू जीरो, दूसरा निकला मेरा एक्स इक्वल टू फोर। तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन में ही बोल दे रहा है कि x का वैल्यू हमारा कितना है बच्चों, यहाँ पे x का वैल्यू हमारा यहाँ पे कितना आया था, x इक्वल टू फोर आया था। तो बताइए बच्चों, अगर अगर स्क्वायर के बारे में बात करें तो स्क्वायर का जो साइड्स होगा वो जीरो हो सकता है क्या? तो ये हमारा जीरो नहीं होगा, तो हम लोग यहाँ पे कैंसिल ये पार्ट नहीं लेंगे and we are going to get the value x। तो यहाँ पे x का वैल्यू कितना निकला बच्चों, फोर निकल गया। अब क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि फाइंड द एरिया. तो एरिया अगर निकालेंगे तो एरिया इक्वल टू क्या होता है बच्चों, एक्स स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे, फोर इंटू फोर करिएगा तो कितना होगा, सोलह हो गया। तो ये आपका आंसर सोलह हो गया। वहीं अगर पेरीमीटर निकाल के देखते हैं बच्चों, पेरीमीटर कितना आएगा देखिए बच्चों, तो पेरीमीटर भी अगर निकालिएगा ना तो यहाँ पे सिंपल से यहाँ पे इंटू यहाँ फोर करेंगे तो सोलह आएगा। तो यहाँ बोल रहे हैं ना, क्वेश्चन ही बोल रहा था कि पेरीमीटर इक्वल टू एरिया, तो मतलब ये सेटिस्फाई कर रहा था। आपका आंसर कितना होगा बच्चों, आंसर हो जाएगा सोलह यूनिट स्क्वायर होगा। कितना होगा बच्चों, सोलह यूनिट स्क्वायर। बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया हुआ, अगला क्वेश्चन में आपका सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि in each of the following case, means ये आपका पहला केस हो गया बच्चों और ये आपका दूसरा केस हो गया। तो यहाँ पे बोल रहा है कि it is given A B C D, आपका सिंपल सा एक स्क्वायर दिया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ए हो गया हमारा, बी हो गया हमारा, सी हो गया, ये हमारा सिंपल सा क्या है बच्चों, स्क्वायर है। फिर दूसरा P Q R S, P यहाँ पे दिख रहे हैं, पी हो गया, ये हमारा क्यू हो गया, ये आर हो गया, एन एस हो गया। तो ये आपका सिंपल सा रेक्टेंगल, मीन्स दोनों केस में आपका एक स्क्वायर हो गया, एक रेक्टेंगल हो गया। अगर इस केस में अगर हम बात करें ए बी सी डी अगर आपका स्क्वायर है तो इस साइड वाला भी क्या होगा, स्क्वायर होगा, दैट इज सिक्स मीटर हो जाएगा, हो जाएगा ना, because in case of square all the sides are equal. And P Q R S हमारा रेक्टेंगल है, तो आपको देख सकते हैं यहाँ रेक्टेंगल का वैल्यू दिया one point eight and one three point two. फिर बोल रहा है find each case what is the area of shaded portion, what is the area means आपको ये रीजन का एरिया निकालना है। तो बच्चा आप सिंपल सा यहाँ बच्चों लोग आप यहाँ पे सिंपल सा देखिए ना, आप समझिए कि ये इस फॉर्म में आप क्या किए, कुआँ बनाए, क्या बनाए, कुआँ बनाए। तो आपको टाइल्स लगाना, क्या लगाना, टाइल्स लगाना। तो इस एरिया में ये वाला एरिया तो आपको चाहिए नहीं टाइल्स लगाने के लिए, आपको इसी, इसी एरिया चाहिए। तो बच्चे यहाँ पे सिंपल सी बात हो रही, एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालने का तरीका क्या होगा बच्चों, यहाँ पे आप क्या करिएगा, सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगाना है, that is AreaOfRectangle minus AreaOfSquare. क्या करिएगा बच्चों, area of shaded region equal to area of shaded region. Area of shaded region कितना होगा बच्चों, डेट इज हम लोग यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे, डेट इज रेक्टेंगल का एरिया निकाल लीजिए कि, कितना होगा रेक्टेंगल का एरिया कितना होगा, दैट इज 1.8, 1.8 इंटू 3.2 हो जाएगा। माइनस क्या करेगा बच्चों, यहाँ पे जो स्क्वायर आप ए बी सी डी जो आपको दिख रहा है यहाँ पे स्क्वायर, वो आपका स्क्वायर माइनस कर दिया, that is 1.4 the whole square हो जाएगा। ओके, अब हम लोग इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आएगा बच्चों लोग, यहाँ पे सिंपल सब सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा how much you are going to get. यहाँ पे जब 1.8 को 3.2 से मल्टीप्लाई करिएगा तो देखिएगा आइएगा जब 5.76 आएगा।
और वहीं अगर आपको पता है कि चौदह का स्क्वायर कितना तो वन नाइन्टी सिक्स है, ये डेसिमल पॉइंट दो रखना है तो हमारा कितना वन पॉइंट नाइन सिक्स हो जाएगा। जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बच्चों आपका आ जाएगा that is three point eight metre square. तो बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं कि कितने आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है, ठीक है। तो बाकी बच्चों अगर यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन आपका सेक्शन टू, ये जो आपका क्वेश्चन, इसको आपको आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि what is the answer of this one, okay. बच, बच्चों लोग काफ़ी इजी क्वेश्चन है, यहाँ पे सिंपल से आप क्या करेंगे, ये जो आपका स्क्वायर है एबीसीडी, उसका स्क्वायर mean six square minus four point eight into three minus two करिएगा तो आपका जो आंसर होगा, बस इस आंसर को आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। देखते हैं बच्चे जो कौन कौन सा बच्चा इसको क्वेश्चन को कमेंट करता है, ओके। तो बच्चों ये भी क्वेश्चन काफ़ी इजी क्वेश्चन था ना, यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक आप लोग का, लॉजिक क्या था बच्चों, लॉजिक आपको यहाँ पे अप्लाई करना था कि how to find the area of shaded region. तो यहाँ पे सिंपल सा क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे हमारा जो रेक्टेंगल का एरिया है वहाँ माइनस कर देंगे स्क्वायर का एरिया, तो you will get the area of shaded region, okay. Now अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर हमारा that is fourteen. Question number fourteen आपको बोल रहा है यहाँ पे कि आपका a path of uniform width, क्या बोल रहा है बच्चों, a path of uniform width, okay. तो यहाँ पे सिंपल हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं कितना पाथ है, that is three point three centimetre का है, थ्री सेंटीमीटर का है, थ्री चारों तरफ से हमारा जो पाथ बन गया यहाँ पे हमारा थ्री सेंटीमीटर का। That is runs around the outside of a square, यहाँ पे देख सकते हैं स्क्वायर आउटसाइड ऑफ स्क्वायर, और उसका जो साइड आपका दिया हुआ कितना, दैट इज 21 सेंटीमीटर, कितना दिया हुआ बच्चों, 21 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ये जो आपका जो पाथ बनाया गया है ना वो ये आपका 21 सेंटीमीटर है, उसके आउटसाइड में ये पाथ रन कर रहा है, ठीक है, उसके आउटसाइड में ये पाथ रन कर रहा है, ठीक है। तो आपको निकालना find the area of path. देखिए बच्चों मीन्स एरिया ऑफ पाथ निकालना मीन्स क्या निकालना, एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालना, क्या निकालना बच्चों, एरिया ऑफ शेडेड रीजन। तो आपको पता है यहाँ पे एरिया ऑफ शेडेड रीजन निकालने के लिए क्या करें, रीजन निकालने के लिए क्या करेंगे बच्चों, बड़ा वाला जो स्क्वायर है उसका एरिया निकालेंगे, तो एरिया यहाँ लिखिए एरिया ऑफ बिग स्क्वायर, क्या लिखिए बच्चों, area of big square minus area of small square, big square minus area of small square, okay. तो यहाँ से हम लोग क्या होगा बच्चों, स्मॉल वन। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले हम लोग ऑलरेडी हम लोग को पता है कि ये जो आपका पी क्यू आर एस हमारा जो स्क्वायर है उसका तो डायमेंशन पता है, पर हमारा जो आउटर जो स्क्वायर है उसका डायमेंशन नहीं पता। तो यहाँ एक चीज़ यहाँ पे पता है कि ये हमारा तीन सेंटीमीटर है, ये भी हमारा विड्थ सेंटीमीटर है, तो तीन और तीन छः हो गया, तो टोटल जो हमारा लेंथ निकलेगा बाहर का वो कितना हो, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे, दैट इज ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर करना पड़ेगा आपको, माइनस कितना पड़ेगा, that is twenty one the square करना पड़ेगा। बच्चों यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे जो बच्चा लोग यहाँ पे अगर मैथ्स का ट्रिक्स अगर नहीं पता होगा तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं बच्चों, वो बच्चे लोगों को यहाँ पे समय लेने के ज़्यादा चांसेस हो सकता है। इस क्वेश्चन में आप क्या कर सकते हैं बच्चों, मीन्स आपको पता होगा कि A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, इसको हम लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। A square minus B square equal to क्या होता है बच्चों, that A plus B into क्या होता है, ए माइनस बी होता है। बस हम लोग क्या करेंगे इस फॉर्मूला को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, मीन्स यहाँ पे हो सकता है that is twenty seven plus twenty one into कितना होगा बच्चों, that is twenty seven minus twenty one. देखिए कितना ट्वेंटी सेवन यहाँ पे हो जाएगा आपका, दैट इज फोर्टी एट हो जाएगा, कितना फोर्टी एट है।
और 27 में से ऐसा इक्कीस घटाइएगा तो मीन्स छः हो जाएगा। अब कितना आठ छः अड़तालीस का आठ लेके चार हो जाएगा, छः छः चौबीस और चार कितना अट्ठाईस होगा। मीन्स आप देख सकते हैं दो सौ अट्ठासी आपका क्या होगा मीटर स्क्वायर, ये आपका निकल जाएगा एरिया ऑफ पाथ होगा। क्या होगा बच्चों, एरिया ऑफ पाथ। देख सकते हैं ना कितने आसानी से यहाँ पे स्क्वायर निकालने का कोई जरूरत नहीं है बच्चों। यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, by using the algebra we can find the value of this one. Okay, तो बच्चों अगर सेशन आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ बच्चों सेशन को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि द लेंथ ऑफ हॉल, एक हॉल है हमारा, ठीक है, कॉन्फ्रेंस हॉल है, उसमें सिंपल सी बात हो रही है कि यहाँ पे आपको टाइल्स वगैरह लगाना है। क्या लगाना है बच्चों, टाइल्स लगाना है। तो देखिए यहाँ पे तीन क्वेश्चन आई थिंक, दो या दो क्वेश्चन है। एक बोल रहा है, पहला बोल रहा है कि विदाउट लिविंग मार्जिन, मीन्स पूरा हॉल में आपको, ये पूरा हॉल हमारा है जो है, इस पूरा हॉल में आपको क्या लगाना है बच्चों, टाइल्स लगाना है। तो सिंपल से यहाँ पे आपको निकालना पड़ेगा कि, अ, find the least number of square tiles, means आपको यहाँ पे नंबर ऑफ टाइल निकालना है। क्या निकालना बच्चों, नंबर ऑफ टाइल निकालने का तरीका क्या होगा बच्चों, आप सिंपल सा क्या करिए, find the, find the area of the conference hall, means आप यहाँ पे लिखिए एरिया ऑफ हॉल लिखिए, मीन्स टोटल एरिया। क्या करिएगा बच्चों, area total, total area means किसका, हॉल का। यहाँ के क्या लिखिए, हॉल का, डिवाइडेड बाई क्या निकालना है बच्चों, area of single tile, area of single one tile लिख दीजिएगा, तो we will get the number of tile. तो बच्चों यहाँ पर जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो देखिए एरिया ऑफ टाइल कितना हो जाएगा, दैट इज 18 इंटू कितना हो जाएगा बच्चों, 13.5। ओके, और डिवाइडेड बाई देखिए 25 सेंटीमीटर, 25 को हम लोग सिंपल से 100 कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे 25 बाई कितना होगा बच्चों, 100 हो जाएगा। जब इसको हम लोग कैंसिल करेंगे तो 4 हो जाएगा, अगेन कैंसिल करेंगे 4 हो जाएगा, ये 4 है, ये 4 ऑटोमेटिक ऊपर चला जाएगा। तो हमारा आंसर जो होगा बच्चों यहाँ पे वो 18 इंटू 13.5 इंटू हम लोग कितना करेंगे बच्चों, 16 से। अभी जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों, जब इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो आपका आंसर कितना होगा बच्चों, इसका आंसर आ जाएगा डेट इज तेईस हज़ार। कितना होगा बच्चों, डेट इज तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस टाइल्स आपका लगने वाला है। ठीक है, जब हम लोग पूरा का पूरा कवर कर रहे हैं। अब दूसरा कौन, without leaving any margin, means हम लोग को पूरा का पूरा इस टाइल्स को पूरा कवर करना है। ओके, पर अगला बोल रहा है कि लिविंग अ मार्जिन ऑफ कितना, लिविंग अ मार्जिन मीन्स यहाँ पे बात हो रही है कि, अ, लिस्ट नंबर ऑफ टाइल हमारा निकल गया, कितना निकला बच्चा हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जब हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना, इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो आपका कितना आएगा, एक, एक सेकंड कैलकुलेटर से देख लेता हूँ मैं। हेलो बच्चों, यहाँ पे बात कर रहे थे, जब इसको हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा डेट इज 388 होगा। ओके बच्चों, मीन्स आपको 18 इंटू थर्टीन पॉइंट फाइव इंटू सिक्सटीन को जब मल्टीप्लाई करिएगा तो आपका टोटल नंबर ऑफ टाइल कितना आने वाला बच्चों, डेट इज 388। कितना आने वाला, 3888 आने वाला है। अब यहाँ पे जब क्वेश्चन में पूछ रहा है आपसे, क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि find the अब यहाँ पे बोल रहा है कि find the cost of the tile required at a rate of six per tile. तो आपको पता है कि अगर इतना रुपया मीन्स इतना टाइल लगाना है और जो हमारा वर्कर है वो क्या कर रहा है, एक टाइल लगाने का कितना पैसा ले रहा है, छः रुपया ले रहा है। तो अगर कॉस्ट निकालना है, कॉस्ट निकालना है तो सिंपल से क्या करें बच्चों, यहाँ पे छः से मल्टीप्लाई कर देंगे। किससे, छः से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तीन, तीन हज़ार आठ सौ अट्ठासी को। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बच्चों, डेट इज तेईस हज़ार। कितना रुपया देना पड़ेगा लेबर को, तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपया आपको लेबर को देना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तो ये यहाँ तक आपको क्वेश्चन समझ आ गया। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि लिविंग अ मार्जिन, आपको मार्जिन अब लीव करना है। क्वेश्चन बोल रहा है आपको आप मार्जिन लीव करना है, कितना का मार्जिन लीव करना है बच्चों, डेट इज वन पॉइंट फाइव इधर लीव करना पूरा का। तो यहाँ पे कितना लीव हो रहा है वन पॉइंट फाइव, यहाँ पे कितना लीव वन पॉइंट फाइव, तो तीन लीव हो गया ना, ऑटोमेटिक हमारा यहाँ पे जो लेंथ हो जाएगा वो हमारा कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। अगेन अगर यहाँ पे देखें, यहाँ पे लीव कितना हो रहा है वन पॉइंट फाइव, यहाँ लीव कितना हो रहा है वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे हम लोग टोटल लेंथ हमारा कितना डेट इज थर्टीन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों डेट इज टेन पॉइंट फाइव मीटर, यहाँ पे थर्टीन पॉइंट। अब क्या करना आपको इस एरिया में ही टाइल लगाना है, किस, किस, किस एरिया में लगाना बच्चों, इस एरिया में ही टाइल लगाना है। तो बस हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे बच्चों, ये जो आपका यहाँ पे फॉर्मूला था यहाँ पे हम लोग यहाँ पे ऑटोमेटिक कट कर सकते हैं। ठीक है, ये हमारा सब कुछ सेम रहेगा, हमारा सिर्फ यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा यहाँ पे एरिया जो रेक्टेंगल होगा कॉन्फ्रेंस होगा वो चेंज होगा, डेट इज फिफ्टीन हो जाएगा इंटू टेन पॉइंट फाइव हो जाएगा। ओके, अगेन हम लोग इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, डेट इज फिफ्टीन इंटू कितना हो जाएगा ten point five into sixteen. Okay, तो आपका यहाँ पे अगेन हम लोग वन सेकेंड लिख लेते हैं, डेट इज फिफ्टीन इंटू कितना होगा बच्चों, डेट इज ten point five into sixteen करिएगा, तो जब इसको गुना करेंगे बच्चों तो आपका आंसर आ जाएगा डेट इज पच्चीस सौ बीस। कितना होगा बच्चों, पच्चीस सौ बीस। और वहीं अगर कॉस्ट के बारे में बात करें तो आपको पता है कि लेबर, एक जो लेबर है वो छः रुपया ले रहा है एक टाइल्स लगाने का। तो यहाँ पे अगर कॉस्टिंग की बात करें तो यहाँ पे सिंपल से क्या होगा बच्चों, सिंपल से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे बच्चों, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर कितना होगा, कॉस्ट is equal to हो जाएगा, cost is equal to how much, that is पच्चीस सौ बीस रुपया इंटू छः करिएगा तो कितना आ जाएगा बच्चों, पंद्रह हज़ार, कितना पंद्रह हज़ार एक सौ बीस रुपया आपको लेबर को देना पड़ेगा। कब, जब आप मार्जिन लीव कर रहे हैं तब आप इतना पैसा देना पड़ेगा, जब मार्जिन लीव नहीं कर रहे हैं तो आपको तेईस हज़ार रुपये कुछ देना पड़ेगा। ठीक है, तो बच्चों यहाँ तक देख सकते हैं काफ़ी ईजी क्वेश्चन था यहाँ पे, यहाँ तक आई थिंक किसी तरह का डाउट नहीं होगा। अगर बच्चों अगर किसी तरह का डाउट भी होता है ना तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट क्या कीजिए, क्या करिए, इससे क्या होगा कि आप क्वेश्चन को देख सकते हैं, क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और आप सेशन को पूरा अटेंड करना है आपको। अगर किसी तरह का डाउट होता है, again once again I asking to you that please ask the question and add your genuine feedback to the comment section. Okay, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आपका जो दिया हुआ है बोल रहा है length and the breadth of the rectangular field. Means यहाँ पे मान लेते हैं एक हमारा रेक्टेंगुलर फील्ड है और इसका जो हमारा लेंथ एंड ब्रेथ दिया हुआ है, ठीक है, और इसका लेंथ और ब्रेथ जो हमारा दिया हुआ किस रेशियो में दिया हुआ बच्चों, फाइव इज टू फोर में दिया। तो हम लोग यहाँ मान लेते हैं कि what is the length of, नहीं आपका फाइव एक्स हो जाएगा और ब्रेथ कितना हो जाएगा, दैट इज फोर एक्स हो जाएगा। ओके, अब आपको यहाँ पे एरिया ऑलरेडी इस क्वेश्चन का जो एरिया है वो बच्चों वो भी एरिया दे दिया, कितना दिया बच्चों, डेट इज तीन हज़ार तीन सौ अड़तीस दिया, तीन सौ अस्सी दिया है। तो हम लोग यहाँ पे सिंपल से क्या करेंगे बच्चों, यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर लेंगे।
एरिया यहाँ पे कितना दिया हुआ है, that is तीन हज़ार तीन सौ अस्सी दिया हुआ है। और अब, अब हम लोग क्या करें, कॉन्सेप्ट अपना अप्लाई करेंगे, जो कॉन्सेप्ट जो हम लोग पढ़े हैं, ठीक है। तो एरिया इक्वल टू हो जाता है हमारा that is length into breadth, means कितना होगा फाइव इंटू फोर एक्स हो जाएगा। एरिया हमारा कितना है, that is तीन हज़ार तीन सौ अस्सी है, that is equal to बीस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे हमारा जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये भी कैंसिल हो जाएगा, that is सोलह दूनी बत्तीस, नौ दूनी अठारह। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना होगा बच्चे बच्चों, that is one six nine हो जाएगा। वहीं अगर एक्स निकालना चाहते हैं तो रूट अंडर कितना होगा one six nine and that is equal to हमारा कितना होगा that is thirteen हो जाएगा। जब आपका थर्टीन निकल गया तो तेरह पच्चीस कितना होगा पैंसठ हो गया और हमारा कितना पाँच छः बीस हो गया, मीन्स हमारा लेंथ निकल गया बच्चों और ब्रेथ निकल गया हमारा। अब आपको निकालना है what is find the cost of fencing, means एक मीटर लगाने के लिए मिस्त्री कितना ले रहा है, पचहत्तर रुपये ले रहा है। तो कॉस्ट ऑफ फेंसिंग मतलब यहाँ पे आपको बाउंड्री लगाना है, क्या लगाना बच्चों, ये आपका जो आपका लेंथ है मीन्स आपका जो डायमेंशन उसके अक्रॉस बाउंड्री लगाना है। तो कॉस्ट अगर निकालना है तो सिंपल से हम लोग क्या करें, पहले पैरामीटर निकाल लीजिएगा। पैरामीटर हो जाएगा टू इंटू पैंसठ, यहाँ कितना होगा तेरह पचे पैंसठ होगा, तेरह चौक बावन होगा ना जी। यहाँ पे कितना होगा वन सेकेंड, यहाँ पे बीस थोड़ी होगा, तेरह चौक बावन, क्या कि फोर इंटू आपको करना पड़ेगा तेरह से, तो तेरह चौक कितना होता है बावन होता है, ओके। तो सिक्सटी फाइव प्लस थर्टी टू जोड़िएगा तो कितना होगा बच्चों, पाँच और दो सात होगा और यहाँ पे कितना होगा छः और तीन नौ हो जाएगा, ठीक है। नाइन्टी सेवन एक सौ फिफ्टी फाइव है, यहाँ पे आपका फिफ्टी टू है, सॉरी फिफ्टी टू, तो कितना हो जाएगा रेडी पाँच अच्छे पाँच ग्यारह मीन्स एक सौ सत्रह हो जाएगा। यहाँ पे सत्रह इंटू टू कर देना होगा। और कॉस्ट कितना ले रहा है, छः रुपया पचहत्तर रुपया ले रहा है, कितना ले रहा है पचहत्तर रुपया ले रहा है। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो आपका आंसर कितना आएगा, वन सेकेंड इसको मैं लिख देता हूँ ताकि आपको किसी तरह का दिक्कत नहीं हो, ठीक है। यहाँ पे आप लिखिएगा that is two into एक सौ सत्रह, ये आपका पैरामीटर निकल गया और साथ में गुना कर देना पचहत्तर रुपये से। तो बच्चों आपका आंसर जब गुना करिए तो आपका आंसर कितना होगा बच्चों, that is सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास रुपया इतना आपको मिस्त्री को देना पड़ेगा, इतना आपको लेबर को देना पड़ेगा, तो आपको ये काम कर देगा, फेंसिंग वाला काम कर देगा, किनारे किनारे आपको बाउंड्री कर देगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आपका भी काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों, इसको आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन जो बोल रहा है यहाँ पे, क्वेश्चन क्या बोल रहा है बच्चों, क्वेश्चन यही बोल रहा है आपसे कि the length and the breadth of the circumference wall is a seven is to four and इसका पैरामीटर दे दिया। तो आप सिंपल से इस क्वेश्चन को एकदम आराम से सॉल्व करिए। लेंथ आपको मालूम है, ब्रेथ मालूम है, किस फॉर्म में, रेशियो में, तो लेंथ इज टू ब्रेथ आपका कितना है बच्चों, that is seven by four है। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं that is seven x लिख सकते हैं। यहाँ पे ब्रेथ की जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, फोर एक्स लिख सकते हैं, ये आपका कंडीशन है, ठीक है। अब बोल रहा है पैरामीटर दिया, perimeter is equal to how much, perimeter is equal to क्या कितना दिया हुआ, एक सौ दस दिया हुआ है। अब पैरामीटर का फॉर्मूला कितना होता है, होता है बच्चों, that is two into L plus B and equal to कितना दिया हुआ, एक सौ दस हो गया। बस हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे टू इंटू लेंथ का वैल्यू कितना सेवन एक्स मालूम है बच्चों, अब ब्रेथ का कितना फोर एक्स मालूम है and that is equal to हमारा कितना एक सौ दस हो गया। बस हम लोग इसी को यूज़ करेंगे, सात और चार ग्यारह होता है बच्चों, ग्यारह एक्स इंटू टू कर देंगे and that is equal to हमारा एक सौ दस हो जाएगा, ग्यारह से कट जाएगा दस हो जाएगा और यहाँ से हमारा ऑटोमेटिक कट जाएगा, एक्स इक्वल टू कितना होगा पाँच हो जाएगा। तो बच्चों यहाँ तक तो किसी तरह का डाउट नहीं होना चाहिए, यहाँ तक तो आराम से आप सॉल्व कर सकते हैं ना। We have to only find the value of x. यहाँ पे अगर एक्स निकल गया बच्चों तो हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं what is the length, क्या निकल जाएगा बच्चों, what is the length. तो लेंथ निकल गया तो अब ब्रेथ निकल गया, तो हम लोग क्या निकालना, अगला क्वेश्चन देखिए।
यहाँ पे हम लोग का एक्स का वैल्यू निकल गया, ठीक है। जब x का वैल्यू निकल गया तो हम लोग यहाँ पे निकाल सकते हैं सेवन इंटू फाइव हो जाएगा, कितना होगा, सात पच्चीस पैंतीस होता है, ठीक है। तो लेंथ पैंतीस है और चार इंटू पाँच करिएगा कितना होगा, बीस हो जाएगा, बीस आपका ब्रेथ हो जाएगा। तो यहाँ आपका लेंथ निकल गया, ब्रेथ निकल गया। तो अब आपका एरिया निकालना, एरिया ऑफ द हॉल कितना हो जाएगा, सिंपल सा पैंतीस को गुना कर दीजिएगा बीस से, तो आपका आंसर निकल जाएगा डेट इज सात सौ। तो सात सौ will be the metre square, means इतना सात सौ मीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब आपको निकालना है कि what is the, uh, number of tile, number of tile, और हर यहाँ पे जो टाइल लगा रहा है ये व्यक्ति वो क्या कर रहा है, रेक्टेंगुलर शेप में, वो क्या है, रेक्टेंगुलर शेप में। और आपको निकालना है फाइंड द, uh, मीन्स इसको हॉल को पूरा कवर करना है, कवर करना है। तो बच्चों यहाँ पे सिंपल सा अगेन हम लोग यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे बताइए, यहाँ पे टाइल निकालने का बताइए तो फॉर्मूला क्या था, that is number of tile, क्या लिखेगा, number of tile is equal to, is equal to क्या, that is total area of the hall, क्या लिखे बच्चों, total area of the hall divided by area of rectangular, area of a rectangular, a rectangle size tile, okay. तो यहाँ पे आपको बच्चा ऑल डायमेंशन आपको पता है, यहाँ सात सौ तो आपको पता चल गया था एरिया। डायमेंशन देखिए यहाँ पे दिया ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाई हंड्रेड हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, ट्वेंटी बाई हंड्रेड हो जाएगा। क्यों हंड्रेड में कन्वर्ट किया बच्चों, क्या कि आपको मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये क्या होगा, पाँच चौक बीस हो जाएगा और ये आपका कितना होगा, बीस पच्चीस सौ हो जाएगा। और ये आपका पाँच चौक बीस ऊपर चला जाएगा तो सात चौक अट्ठाईस में से आपको कितना टाइल्स लग रहा है बच्चों, यहाँ, यहाँ कितना होगा, पाँच चौक बीस हो जाएगा ना, तो आपका टोटल नंबर ऑफ टाइल आपका देना पड़ेगा जैसे सात सौ इंटू यहाँ पे बीस हो जाएगा। तो टोटल कितना टाइल हो गया बच्चों, चौदह हज़ार टाइल आपका लगने वाला है in order to cover the conference hall, okay. तो आपका आंसर निकल गया। तो दूसरा आंसर कितना निकला बच्चों, चौदह हज़ार टाइल निकलने वाला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि देखिए क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the cost of tile is how much. देखिए मिस्त्री क्या बोल रहा है कि भैया अगर हम एक सौ अगर टाइल्स लगाते हैं तो आपसे चौदह सौ रुपया लेंगे। तो बच्चों यहाँ से आप निकाल सकते हैं कि what is the cost of single tile, तो चौदह रुपया ले रहा है। कितना ले रहा है, मीन्स एक सौ टाइल लगाने का ये कितना ले रहा है बच्चों, एक सौ टाइल लगाने का चौदह सौ रुपया ले, ले रहा है। तो एक टाइल लगाने का कितना ले रहा है, चौदह रुपया ले रहा है। इसको लगाना कितना, चौदह हज़ार। तो यहाँ पे, अ, कितना हो जाएगा, डेट इज चौदह हज़ार सौ, चौदह रुपया से गुना कर देना पड़ेगा चौदह हज़ार से, तो आपका आंसर हो जाएगा दिस इज द कॉस्ट. कितना होगा कॉस्ट इज इक्वल टू चौदह का स्क्वायर कितना होता है बच्चों को, चौदह का स्क्वायर। तो बच्चों यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, चौदह का स्क्वायर निकाल सकते हैं ना, तो चौदह इंटू चौदह कितना हो जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा एंड जीरो जीरो। मीन्स ये जो व्यक्ति है इसको अगर टाइल्स लगाना है तो he is going to pay to the worker how much rupees, one lakh ninety six thousand rupees. तो बच्चों सेशन कैसा लग रहा है बच्चों, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है। बाकी हम लोग क्या करते हैं, हमारे जो Gangs of Toppers, हमारे जो फैमिली है उन लोगों का कमेंट है। देखिए कमेंट क्या है, बोल रहा है कि thank you sir because it is very important for uploading and thank you, thank you I like your teaching skill, thank you and sir you are for no no I have not forgotten, I will Soon I will continue in in the platform and all. Okay बच्चों, फिलहाल इस बच्चों ये ढेर सारा जो प्यार है आपका वो काफ़ी, उसके लिए काफ़ी जेन्युइन दिल से शुक्रिया बच्चों। बाकी बच्चों फिलहाल इस डिस्कशन जो हमारा होगा ये हमारा आज हम लोग यहाँ पे एंड करते हैं। अब बच्चों अगर किसी तरह का डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। तो बच्चों थैंक यू बच्चों, फिलहाल इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you and thank you very much for discussion.